मेरा नाम विकास कुमर सिंग है और मैं एक बुक है जिसको मैंने लिखा है और दो महिले में पब्लिश होने वाली है जिसका नाम है रिटर्ण टिकेट दोस्तों मैं एक बहुत खास चीज आपको बताना चाहता हूँ इस बुक के माध्यम से और वो चीज है कि जिस दिन हम लोग पैदा हुए थे जिस दिन हम लोग ने इस संसार में जनम लिया था एक चीज जो दिन शित हो भी थी और वो थी हमारी रिटर्ण टिकेट हर कहानी का एक अंत होता है और हमारे जीवन का भी एक दिन अंत होना है पर सवाल यह है कि जो जीवन हम जी रहे हैं क्या उसके बारे में हमें पता है एक दिन इस जिन्दगी का बहुत ही कीमती है दोस्तों ये एक दिन इस जिन्दगी का क्योंकि एक दिन में 86,400 सेकंड है let me put in English 86,400 सेकंड नौ दर क्वेशन इस सवाल यह है कि क्या एक एक सेकंड हम लोग सही माइने में यूस कर रहे हैं और छोड़ी एक एक सेकंड की क्या कर एक एक दिन, क्या कर एक हफ्ता, एक एक बहिना, इवन साल क्योंकि मैं एक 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 जामपिल हूँ जिसने जिन्दगी के बहुत सारे साल वेस्ट कर दिये, परबाद कर दिये, जिसका मुझे खुद ही पता नहीं था और मैं आप लोगों को वो गलती नहीं कर देना चाहता, जो मैं अपने साथ कर चुका हूँ, और यही एक मेरा अब्चेक्टिव था, यही मेरा एक कोशिश थी, इस बुक के माध्यम से, कि आपको बता सकूँ, कि हमारा समय इस दुनिया में बहुत ही कम है, और बैस सही कहू रहो, पुशहाल रहो, दोस्ती यारी पे रहो, बेकार में इंटरनेट और चीजों के अंदर वेस्टा करो, यह इस कॉंसेट को बुक के माध्यम से मैंने लिखा, उसके बुक के अंदर बहुत सारी मेरे जीवन से जुड़ी हुई चीजे हैं, जो मैंने जिन्दगी में सीख मैं आप लोगों के सामने प्रसुच करना चाहता हूँ, इस किताब की माध्यम से, and the first topic is, no thai self, Socrates ग्रीज के अंदर बहुती बड़ा फिलोस्फाल होता, और उस जमाने में, उसको सबसे ज़्यादा वाजिस्ट में कहा जाता था, मतलब सबसे ज़्याद बद्धिमान आदम अपोलो टेंपल है, डेल्फी के अंदर, अगर वहाँ जाओ तो आज भी 2000 साल पुराणी चीज में इसक्राइब एक उसके पथर के उपर, no thai self, जिसका मतलब है कि पहले अपने आपको जानो, बाकी दुनिया को छोड़ो, इसको जानो, बुक को जानो, वो छोड़ो पहले अपने आपको जानो, first you realize who you are, क्या आप चाहते हो, जिन्दगी में आप सुभे, क्या रीजन आपके उठने का, आप इस जीवन को रह रहे हो, या उसको enjoy कर रहे हो, whether you are existing, or whether you are living friends, there is a big difference into it, क्या आप खाली रह रहे हो इस उनिया में, या जी रहे हो, जी रहे हो तो किस जीने का, खाली खाने के लिए, पीने के लिए, सोने के लिए, यही आपको objective है, यह जानवर भी करता है, और बहुत सारे लोग दुनिया में कर रहे हो, बट आप इस दुनिया में आए हो किसी मकसद के लिए, किसी रीजन से भगवान आपको उता रहा है, तो अपने जीवन क वरत मत जाने दो, अपनी आवाज को, अपने कला को, अपने हुनर को, जो भी चीज़ आप कर रहे हो, दिल लगा के करो, आप एक लोग रहे हो, उस में आपको interest है कि नहीं, कि आप दिल से कर रहे हो, और अगर दिल से कर रहे हो, तो जी जान रखा दो